Hello friends, welcome to makemyexam. एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका SBI PO pre में आए कुछ क्वेश्चंस को लेकर। तो हम डिस्कस करेंगे आज इनइक्वालिटी के कुछ क्वेश्चंस। तो इनइक्वालिटी के क्वेश्चंस को आंसर कैसे किया जाता है उसके बारे में पहले देखते हैं। आपके सामने एक स्लाइड दिख रही है जिसमें हमको बताया गया है कि क्वेश्चन के जो कंक्लूजन होंगे उनका आंसर किस तरीके से करना है। इसमें हमको दो कंक्लूजन दिए जाएंगे, दो के अलावा ज़्यादा भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है इंस्ट्रक्शन, जैसे दिया है अगर हमारा कंक्लूजन सिर्फ वन फॉलो करता है और सेकंड फॉलो नहीं करता, इसका मतलब हमारा जो कंक्लूजन है वो सिर्फ वन फॉलो हो रहा है। तो हमारे पास सामने दिख रहा है ऑप्शन ए ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें लिखा गया है if only conclusion one follows. ऐसे ही अगर कंक्लूजन टू फॉलो करता है और वन फॉलो नहीं करता तो हमारा बनेगा ओनली कंक्लूजन टू फॉलोज। और अगर इनमें से ये भी फॉलो ना करे और ये भी फॉलो ना करे तो हमारे पास बनेगा option D, neither one nor conclusion two follows. और अगर दोनों ही फॉलो कर जाएं, कंक्लूजन वन भी फॉलो करेगा और टू भी फॉलो करेगा, तो इसका बनेगा option E, both one and two follows. यहाँ पे जो ऑप्शन सी है ये भी एक ऑप्शन है जिसको देखने के लिए हमको ध्यान देना होता है कि किस तरीके से हम क्वेश्चन को, क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे स्टेटमेंट एक लिखी गई है और सेकंड स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे वो जब भी इनइक्वालिटी में किन्हीं दो एलिमेंट्स के बीच में रिलेशन पूछेगा तो एक एलिमेंट एक रिलेशन से उठाएगा और दूसरा एलिमेंट दूसरे रिलेशन से। तो हम किस तरीके से देखना है, इसको देख के हम कैसे पहचानेंगे कि क्या रिलेशन है। सपोज कीजिए उसने हमको पूछा है ए और जे के बीच में रिलेशन, तो ए और जे के बीच में रिलेशन अगर हमने फाइंड आउट करना है तो किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे ए पहले लिखा गया है तो ए से स्टार्ट करेंगे और जे तक पहुंचेंगे। तो यहाँ पे हमने देखना है ए से लेके जब हम जे तक पहुंचेंगे तो कौन-कौन से साइन हमारे पास आ रहे हैं। अगर हम यहां से देखें ए से लेकर बी तक जाएं तो हमको दिखाई दे रहा है ग्रेटर देन इक्वल, फिर बी से सी तक जाएं तो हमको दिखाई दे रहा है इक्वल, सी से डी तक जाएं तो हमको दिखाई दे रहा है ग्रेटर देन।
फिर यहां से डी से एच तक नहीं जाना क्योंकि इन दोनों रिलेशंस में डी कॉमन दिखाई दे रहा। अब कॉमन से कॉमन पर जंप करेंगे, फिर उससे जे तक पहुंचेंगे। यहां से हमारे पास तीन रिलेशन आ गए हैं, तीन साइन आ चुके हैं। इसके बाद डी से अब हमको जे की तरफ जाना है। और एक बात ध्यान रखें, हम ए से बी, बी से सी, सी से डी सीधी डायरेक्शन में गए थे, लेकिन अब हम जब डी से जे तक जाएंगे तो रिवर्स में आएंगे, तो ये पीछे की ओर आना होगा। तो एक बात ध्यान रखनी है, जब भी पीछे की तरफ हम बढ़ें तो जो साइन है ग्रेटर देन का लेस देन हो जाएगा और लेस देन का ग्रेटर देन हो जाएगा। यहाँ पे हमको दिख रहा है लेस देन इक्वल, तो ये हम बन जाएगा ग्रेटर देन इक्वल। सी से फिर जे तक देखते हैं, हमको दिखाई दे रहा है लेस देन, क्योंकि रिवर्स में आ रहे हैं तो ये बन जाएगा ग्रेटर देन। और अगर हम यहाँ पे साइन देखें तो greater than equal, equal, greater than, greater than equal and greater than, ये सब आ रहा है। तो यहाँ पे प्रेफरेंस किस तरीके से दी जाएगी उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ग्रेटर देन, उसके बाद ग्रेटर देन इक्वल और उसके बाद इक्वल, या फिर अलग से less than, less than equal और उसके बाद इक्वल। अगर हमारे पास रिलेशन में सिर्फ ये वाले साइन है, लेफ्ट हैंड साइड वाले, ये वाले अगर साइन है तो कुछ ना कुछ रिलेशन बनेगा। अगर ये वाले साइन है तो भी कुछ ना कुछ रिलेशन बनेगा, लेकिन इस तरफ वाला साइन और इस तरफ वाला साइन अगर दोनों साइमल्टेनियसली आते हैं तो इनके बीच में रिलेशन नहीं बनेगा। तो यहां से अगर हम देखें तो greater than equal, equal, greater than, greater than equal, greater than, तो यहां पे इन तीन में से ही साइन आ रहे हैं, ये तीनों साइन आ रहे हैं। अब इन तीनों में से प्रेफरेंस, सबसे पहले प्रेफरेंस इसको मिलेगी, उसके बाद ग्रेटर देन इक्वल, उसके बाद इक्वल। तो यहां पे अगर हम देखें, यहां पे कौन सा ऐसा साइन है जिसको सबसे ज्यादा प्रेफर किया जाता है, तो वो है हमारे पास ग्रेटर देन। तो ए और जे के बीच में अगर रिलेशन निकालना है तो ये बनेगा A is greater than J. करते हैं एक और क्वेश्चन इसी पे बेस्ड। मान लीजिए हमको पूछा गया है पी और एच के बीच में रिलेशन, हम एक्चुअल साइन की बात कर रहे हैं, ठीक है। पी और एच के बीच में अगर हमने रिलेशन निकालना है तो एक्चुअल रिलेशन क्या होगा, तो यहां पे पी से स्टार्ट करेंगे क्योंकि पहले पी लिखा गया है, पी से स्टार्ट करेंगे तो पी इधर है और एच इधर है और इन दोनों में कॉमन एलिमेंट है डी, तो पी से डी तक जाऊंगा तो हमारे पास साइन क्या बनेगा, साइन बनेगा, देखो D greater than equal to P दिख रहा है तो यहां पे ये बन जाएगा लेस देन इक्वल क्योंकि ये रिवर्स की तरफ आ रहे हैं। अब डी से डी पर जंप करेंगे तो डी से H तक जाएंगे। तो D से H जाएं तो अब हम सीधी डायरेक्शन में जा रहे हैं तो ये चेंज नहीं होगा, हमको सामने लेस देन दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे बनेगा लेस देन। और अगर हम देखें लेस देन और लेस देन इक्वल में से किसको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, तो लेस देन और लेस देन इक्वल में से इसको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। ये प्रेफरेंस का ऑर्डर है, फर्स्ट प्रेफरेंस ग्रेटर देन या फिर less than, second preference greater than equal, less than equal, third preference equal equal. तो यहाँ पे इन दोनों में से प्रेफरेंस किसको दी जाएगी, फर्स्ट लेस देन, तो यहाँ पे हमारे पास बनेगा P is less than H। Third, एक और एग्जांपल देखते हैं। मान लीजिए हमको रिलेशन पूछा है B और I के बीच, तो यहां से B से स्टार्ट करेंगे क्योंकि B हमको दिखाई दे रहा है। B से अगर हम स्टार्ट करें तो C हमारे पास रिलेशन आ रहा है इक्वल, फिर C से D सीधी डायरेक्शन में जा रहे हैं तो दिख रहा है ग्रेटर देन, फिर D से इधर जंप करेंगे, D से I तक पहुंचना है, D से C देखें तो लेस देन इक्वल है, ये बन जाएगा ग्रेटर देन इक्वल, फिर C से J तक पहुंचे तो ये लेस देन है तो ये बन जाएगा ग्रेटर देन, और फिर J से I तक पहुंचे ये ग्रेटर देन दिखाई दे रहा है तो ये बन जाएगा लेस देन। अब अगर यहाँ पे हम देखें equal, greater than, greater than equal, greater than, फिर यहाँ पे लेस देन, जब भी इधर वाला साइन इधर वाले साइन मिक्स हो जाए तो हम कहेंगे नो रिलेशन, उनके बीच में हम कभी भी रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं कर सकते। या तो पूरी ग्रेटर देन वाली सीरीज चलनी चाहिए या फिर लेस देन वाली सीरीज चलनी चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि डेफिनेट रिजल्ट बनेगा। तो यहां से B और I के बीच में डेफिनेट रिजल्ट हम नहीं कह सकते, तो ये बनेगा हमारे पास नो रिलेशन केस। तो चलिए इसके बाद बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेशन की तरफ। मीन्स जो क्वेश्चन पिछले साल SBI PO प्री में आए थे उनको डिस्कस करेंगे। आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन है x greater than equal G equal H, फिर दूसरा रिलेशन है G is greater than J greater than equal L, और फिर है J greater than equal K less than Y। तो फर्स्ट जो कंक्लूजन पूछा गया है वो पूछा गया है x और L के बीच में x is greater than L। तो यहाँ पे x से हमने स्टार्ट करना है, पहुंचना है L तक। हमको x यहाँ पे दिखाई दे रहा है और L हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो x से स्टार्ट करेंगे, x से G हमारे पास रिलेशन बन रहा है ग्रेटर देन इक्वल। फिर यहाँ पे G से जंप करेंगे दूसरे रिलेशन में, G से जंप किया दूसरे रिलेशन में तो G is greater than J, relation आ रहा है ग्रेटर देन, और उसके बाद J is greater than equal L, तो यहाँ पे बन रहा है ग्रेटर देन इक्वल। अब ये जो साइन हमारे पास बन रहे हैं तो इनमें से फर्स्ट प्रेफरेंस किसको गिवन होती है, ग्रेटर देन। तो हम कह सकते हैं x greater than L is definitely true. Second देखें, हमको दिख रहा है K less than G, K less than G देखें तो K यहां पर है हमारे पास और G इस रिलेशन में है। तो K इधर है, G इधर है, इन दोनों में हमको कोई कॉमन एलिमेंट चाहिए और वो कॉमन एलिमेंट है J। कॉमन एलिमेंट हमें चाहिए होता है ताकि हम एक रिलेशन से दूसरे रिलेशन के ऊपर जंप कर सकें। जैसे K से स्टार्ट करेंगे, K से J तक गए तो ये ग्रेटर देन इक्वल दिख रहा है, ये बन जाएगा लेस देन इक्वल। फिर J से जंप करके इधर पहुंचेंगे, J से G तक जाना है तो यहाँ पे ग्रेटर देन दिख रहा है तो ये बन जाएगा लेस देन, क्योंकि रिवर्स में इस बार हम आ रहे हैं तो दोनों ही साइन उल्टे हो जाएंगे, less than equal less than, तो इन दोनों में से प्रेफरेंस मिलेगी लेस देन को, तो हम कह सकते हैं K is less than G, तो ये भी रिजल्ट बिल्कुल ट्रू है। तो यहां से हमारे पास बन रहा है कंक्लूजन वन भी फॉलो हो रहा है, कंक्लूजन टू भी फॉलो हो रहा है। हमारे पास ऑप्शन गिवन है, mark option E if both conclusions one and two are true, तो इसका हमारे पास आंसर बन जाएगा option E. Next question number two आपके सामने स्लाइड में दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है A greater than B equal R greater than equal S greater than equal T, और दूसरा रिलेशन है X less than J less than equal K less than T। अब जो फर्स्ट कंक्लूजन हमें पूछा है वो पूछा है A और X के बीच में, मीन्स A से स्टार्ट करना है और X तक पहुंचना है, तो इन दोनों में कॉमन एलिमेंट अगर हम देखें तो वो कॉमन एलिमेंट T दिखाई दे रहा है। तो A से स्टार्ट करें, हमारे पास A से साइन बन रहे हैं greater than equal, greater than equal, greater than equal. इसके बाद टी से जंप किया, अब टी से रिवर्स में आएंगे और एक्स तक पहुंचेंगे तो यहाँ पे लेस देन का बन जाएगा ग्रेटर देन और लेस देन इक्वल का बनेगा ग्रेटर देन इक्वल, फिर ये लेस देन का ग्रेटर देन। यहाँ पे अगर हम देखें तो greater than, greater than equal, equal, इन तीनों में से प्रेफरेंस किसको दी जाएगी? ग्रेटर देन को। तो x is, A is greater than X, this is definitely true. Second हमारे पास है R greater than equal to T. R से टी का रिलेशन देखना है तो आर इज, आर पहले लिखा हुआ है, आर से टी तक बढ़ेंगे, रिलेशन बन रहा है हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल और दूसरा भी ग्रेटर देन इक्वल। तो यहां से आर, ये जब ये दोनों साइन हो तो इन दोनों में से प्रेफरेंस किसको मिलेगी? ग्रेटर देन इक्वल ही है, तो यही होगा R is greater than equal to T, hence conclusion 2 follows. तो इसका आंसर हमारे पास बनेगा option E, both conclusion 1 and 2 are true. Next question आपके सामने दिख रहा है स्लाइड पर। क्वेश्चन है M is greater than L greater than equal to K less than equal to J, फिर N is greater than equal R greater than equal S equal to M। जो फर्स्ट रिलेशन हमें पूछा है वो है आर और जे के बीच में, और जो सेकंड रिलेशन पूछा गया है वो है J is greater than equal to R। तो आर और जे के बीच में रिलेशन पूछा है, हम आर से स्टार्ट करेंगे, जे तक पहुंचेंगे, तो इन दोनों में कॉमन एलिमेंट है एम दिखाई दे रहा है। आर से स्टार्ट करेंगे, एम तक पहुंचेंगे, एम के बाद फिर इस रिलेशन पे जंप करके जे तक पहुंचेंगे। तो आर से एस बन रहा है हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल, एस से एम बन रहा है इक्वल, फिर जंप किया एम से इधर, एम से फिर आगे जे तक जाना है तो सीधी डायरेक्शन में ही जाना होगा, तो इस बार साइन चेंज नहीं होंगे, ग्रेटर देन ही रहेगा। नेक्स्ट एल से के ग्रेटर देन इक्वल और फिर के से J less than equal J। अब क्या हुआ, ग्रेटर देन भी आ गया और लेस देन, ये दोनों हमारे पास सामने दिखाई दे रहे हैं। तो जब भी ग्रेटर देन और लेस देन साथ में साइन आ जाए तो हम कहेंगे उनके बीच में हम रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं कर सकते। तो आर और जे के बीच में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं होगा। लेकिन एक बात का हमेशा ध्यान रखना है, हर क्वेश्चन में आइदर और जरूर चेक करना है, और वो क्वेश्चन कौन से होते हैं जिसमें एलिमेंट सेम होता है। देखें यहाँ पे आर और जे दिख रहा है, यहाँ पे भी आर और जे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे नो रिलेशन है, आर और जे के बीच में क्या रिलेशन होगा क्या नहीं हम श्योरली नहीं कह सकते। मीन्स are और जे, ये R is greater than J हो सकता है, R is less than J हो सकता है, and R is equal to J हो सकता है। तो इनमें से कोई भी रिलेशन हो सकता है। अब ये जो हमारे पास फाइनल कंक्लूजन बन रहा है, क्योंकि हम नहीं कह सकते फाइनल रिलेशन है कौन सा, greater than less than equal, तो आर और जे के बीच में हमको ये तीनों साइन लगाने होंगे, तभी हम कह सकते हैं कि ये फाइनल हमारे पास कंक्लूजन बन रहा है। तो आइदर और ऑप्शन कब लगता है, आइदर और ऑप्शन देखते हैं। यहाँ पे हमको दिख रहा है आर और जे, लेकिन यहाँ पे जे पहले लिखा गया है, आर पहले लिखा गया है, तो इनका प्लेस हम इंटरचेंज कर देंगे, आर को पहले लिखेंगे जे को बाद में, तो ये साइन भी उल्टा हो जाएगा, लेस देन इक्वल। तो इस रिलेशन और इस रिलेशन मीन्स दो कंक्लूजन को मिलाकर जो गिवन कंक्लूजन है, मीन्स दो कंक्लूजन को मिलाकर अगर एक्चुअल रिजल्ट बन जाए तो आइदर और ऑप्शन लगता है। जैसे greater than less than equal, ये हमारे पास रिजल्ट बन रहा है, नो रिलेशन का ये रिजल्ट होता है। यहाँ पे देखें ग्रेटर देन भी है, लेस देन भी है, इक्वल भी है, मीन्स वन और टू को मिलाने पर हमारे पास फाइनल रिजल्ट बन रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों में से कोई एक जरूर ट्रू होगा। इसका मतलब इसका ऑप्शन बनेगा आइदर वन और कंक्लूजन टू फॉलोज। ठीक है, थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं इसके बारे में। आइदर और इसमें लग रहा है, आइदर और का मतलब क्या होता है, जब भी एक कंक्लूजन के गलत होने पर दूसरा वाला ठीक हो जाए तो हम कह सकते हैं कि आइदर और ऑप्शन लगेगा। जैसे अगर मान लिया जाए कि कंक्लूजन वन गलत है तो कंक्लूजन टू को ट्रू होना ही पड़ेगा, और अगर कंक्लूजन टू गलत है तो कंक्लूजन वन डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा। तो इस तरह की सिचुएशन जब भी बने कि पहले के गलत होने से अगर दूसरा कंक्लूजन ठीक हो जाए या फिर दूसरे के गलत होने से पहला ठीक हो जाए तो हम कहते हैं उसमें आइदर और ऑप्शन लगता है। तो इसका बनेगा हमारे पास आइदर वन और conclusion two follows, that is option C. Next question आपके सामने स्लाइड में दिखाई दे रहा है।
C is greater than equal to D equal to E, A equal to B less than equal S greater than equal C. तो फर्स्ट कंक्लूजन हमको देखना है C is less than A. C से स्टार्ट करेंगे, ए तक पहुंचेंगे। हमेशा ध्यान रहे जो एलिमेंट पहले लिखा गया है उसी से स्टार्ट करना है। सी से स्टार्ट करके ए तक पहुंचेंगे तो इन दोनों में कॉमन एलिमेंट हमको दिखाई दे रहा है सी, तो यहाँ पे भी सी है, यहाँ पे भी सी है, तो यहीं से देख लेते हैं। सी इज, यहाँ से क्या बनेगा, लेस देन इक्वल एस, क्योंकि S is greater than equal C है तो C is less than equal. Reverse में आ रहे हैं तो साइन उल्टे हो जाएंगे, लेकिन ये लेस देन इक्वल है तो ये बन जाएगा ग्रेटर देन इक्वल। तो जब भी इस तरह से हो ग्रेटर देन और लेस देन दोनों साथ में आ जाए तो उनके बीच में हम रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं कर सकते, तो it means ये कंक्लूजन गलत हो जाएगा। सेकंड हमारे पास दिया है D is less than equal to B. D से बी तक जाना है, डी से स्टार्ट करेंगे, पहले सी तक पहुंचेंगे, फिर यहां पे जंप करेंगे, सी से फिर बी तक पहुंचेंगे। डी से स्टार्ट किया, सी तक गए, ग्रेटर देन इक्वल दिख रहा है तो ये लेस देन इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे जंप किया सी पर, सी से फिर एस तक जाएंगे, ग्रेटर देन इक्वल दिख रहा है तो ये लेस देन इक्वल हो जाएगा। और यहाँ पे अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा ये लेस देन इक्वल बन जाएगा ग्रेटर देन इक्वल। तो यहाँ से बनेगा कि डी और बी के बीच में हम फाइनल रिजल्ट नहीं निकाल सकते, तो यहाँ से बनेगा both conclusion 1 and 2 are wrong. अब यहाँ पे एलिमेंट सेम नहीं है तो आइदर और के लिए हमने चेक नहीं करना, तो इसका आंसर बनेगा option D. Next question, question number 5 हमारे पास है x greater than equal G greater than H greater than equal I, फिर इसके बाद M greater than H greater than equal L. First conclusion है x is greater than M, second conclusion है x is greater than L. X से स्टार्ट करें, M तक पहुंचे, तो यहाँ से x से स्टार्ट करेंगे और m तक पहुँचने के लिए कॉमन एलिमेंट h है हमारे पास, तो x से पहुँचे g ग्रेटर देन इक्वल बना, g से h ग्रेटर देन, फिर h से जंप किया यहाँ पे h पर और m तक गए तो ये ग्रेटर देन दिखाई दे रहा है, वो लेस देन बन जाएगा क्योंकि इस बार हम रिवर्स में देख रहे हैं। तो यहाँ पे ग्रेटर देन लेस देन दोनों साइमल्टेनियसली आ गए, इट मीन्स x और m के बीच में रिलेशनशिप हम एस्टेब्लिश नहीं कर सकते। आते हैं टू पर, x से L तक देखना है, तो x से स्टार्ट करके L तक पहुंचना है, तो पता है हमको h और L, h और h यहां से कॉमन है, h से x अभी हमने देखा था ग्रेटर देन इक्वल बना, ग्रेटर देन बना। अब यहां पे h से L की तरफ बढ़ना है, मीन्स सीधी डायरेक्शन में, तो ये साइन बन रहा है ग्रेटर देन इक्वल। तो यहाँ पे इस बार हमको सिर्फ ग्रेटर देन दिखाई दे रहा है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ रिलेशन बनेगा, लेकिन इन दोनों में से प्रेफरेंस किसको मिलेगी, ग्रेटर देन को। तो x is greater than L ये हो जाएगा ट्रू, तो इसका बनेगा only conclusion two follows, that is option B। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे coding decoding new pattern based. Thank you very much.